coming to the topic of yaajuj and maajuj حضرت عیسیٰ को اللہ تعالی حکم नहीं कि आप मुमिनों को तूर के पहाड़ी पी ले जाएं क्योंकि ये वो लोग हैं ये वो दो ट्राइब्स हैं जिनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता nobody will be able to withstand these two tribes corrupting tribes yaajuj and maajuj ठीक है जब इनको निकाला जाएगा तो ये तबाई फिर देंगे अल्ला के नभी सल्सक्राइब एक दफ़ा घर में दाखिले जैनब बिंद जहाश के रद्यतला अनहा और कहा के वैल लिलारब वैल लिलारब तबाई अरब के लिए निशर रिंक उडिक्तरब जो उन पे आफ़त आने लगी है उनने का रिसुल्ला क्या हुआ क्या हुआ उनने कहा के याजूज माजूज की दिवार में आज इतना होल हो गया है in a matter sign like this कि उनकी दिवार में आज इतना होल हो गया है लकि कभी परेशान थे ठीक है तो इस इनके बारे में याजूज माजूज के बारे में बहुत सारी जहना खुरान की आयात में भी आता है यह आदीछ नहीं बहुत कुछ है हम ब्रीफ जिर्करते हैं इंशालला ठीक है यह सूर काहफ के आते है थुम्माद्बास जो फे जुम्माद्बास के बारे मात हो रही है ठीक है हटा इजा बलगा बैन साइदैनी वजदा मिंदूनी है कावम लायकादु लिफका होना कौला कि जब दो पहाड़ों के बीच में आये तो उनने देखा कि वहाँ एक कौम है जो के उनकी बात को नहीं समझ रही है मैं ठीक है कालू याजूज माजूज मुफसूद फिल अर्द एजल करना याजूज माजूज वहना उनने फसाद पहला है जमीन में फहल नज्ञालू लका खार्जन अला अन्तज अला बाइनना वबाइनहम सद्दा हम आपको कुछ दें पैसे या आपको कुछ प्रोवाइड क पावर से हेल्प करो अजल बाइनकों वबाइनहम रदमा आतुनी जूब अल्हदीद लाओ मेरे पास आइरन ब्लॉक्स लाओ हता इजब उनको रखा तो कहा ब्लो करो इसको विद विद डिवाइस इसको ब्लो करो हता इजब वो आगी तरह चमाकने लगी और गरम हो गई आतुनी उफ्रे गाला ही कितरा अभी मॉर्टन लावा लेओ मेरे पास और उस पे उन्हें वो डाल दिया तो यह सारी स्टोरी है कि याजूज माजूज दो ट्राइब्स थे जो कि बहुत दंगा फसाद कर रहे थे और तंग कर रहे थे तो हजड़त जुकर ने रहम अल्ला वो नभी नहीं थे यह विजा किंग जिनको बहुत सल्तन दीवी थी यह पास जाद रखें आल्ला ने पू उफार थे और गुनागार थे नेको मेंसे सुल्मान और दुलकर नाइन की बूल जाता एने क्योंकि यह यह इस्ट और वेस्ट ट्रैवल करते थे यह यूज तू वेर हैट विचास्टू हॉर्ण इस वजज़ से एक आ जाता है ठीक है तुलकर ने दो सिंगों वाला यह दो कुम्रानी और जाना ताकत इसी तरह से दो जो बुरे लोग हैं जिनको पूरी दुनिया की डीवीची एक नम्रूथ था और बख्ष नसर्थ था जिसने बनु इसराईल को तबहों बरबात किया एक तीसरा शाल भी आएगा जिसको अलतला पूरी दुनिया की हकूमत देंगे वो इससे बने मरीम अलस्याद असलाम होंगे इन पांच दोंगे पास पूरी दुनिया की हकूमत आई तो याजूज माजूज देवर कराटिं ट्राइब्स एं देवर करेटिंग फसाद तो तकरीबन इस तरह का एक तरह से इस नाट द वाल ओ याजूज ये एक डैम की वाल है ठीक है तकरीबन गुरान जो कहता है वो तकरीबन इससे मिलती जुल्दी बात है वो आल्लाह थाला आलम लेकिन इस सिमिलर टू दिस टाइप ऑफ वाल जो कि दोनों पहाड़ों के बीच में इस तो कवर कर दिया गया था याजूज और माजूज किस तरह के होंगे ये उल ये वाजूज बहुत पराने लोग हैं ये हमें इनका कुछ पदेने कि इनकी अरिजिन कप से है और इनका जो नाम बिसिकली राइब होता है के अजद नार दा फायर गॉट वर्स यह उसने वह फ्लेम जादा पकड़ गई तीक है इस नाम से इनका इनका वर्ड निकला है इस बड़े-बड़े सी की जो है ना लहरें उस वजद से इनका नाम याजूज और माजूज निकला है और इन बहुत जादा ना ये वर फियरलेस नोटोरियस और इस तरह के लोग थे ठीक है एक और इसमें आते है कि अलज रॉनिंग फास्ट मींस वह बहुत तेजी से दोड़ बिनुह उनकी ओलाद मेंसे हैं फास्ट लगारी जो अबन हजद अस्वानिय लखी है रह्म अलला उनकी कि हिताब में कि हजद नुह के याजद मेंसे हैं लेकिन कोई हदीस स्पेसिविकली मैं इस बारे में नहीं पड़ी लेकिन उन्हें अपना एक अपिनिन दी है कि वह इ के जिसकоньका एक चान उनकी जिसम के जिसों के वद् से लेटों को अब और आ प vanakर करते आं उनकी लोकस्तु बहुत फोट वह को बोग लंबे और बार्व और ऐसे जीक हैं और चेर की मुझते जानवर drilled गों जाते हैं अपने cattle को खा जाते है है और उनका जो शषद आपसमें मरते है उसको भी वह मरने के बाद खा भी जाते है सपलब होनों गें like hammered shields again brought fishes with hammered shields उनकी छोटी छोटी आंकें होंगी और reddish black hair होंगे ठीक है छोटी आंके brought fishes reddish black hair एक सहाबी मदीना से जो हैना वो थे गालेबन सहाबी थे और कोई आम शक्स था गालेबन वो आया Allah के नभी के पास और कहा कि मैंने याजूज मजूज की दिवार देखी है तो Allah की मिने कहा कि मुझे उस बारे में explain करो तो उसने कहा कि it's like a striped garments which has black and white stripes on it तो Allah की मिने confirm किया कि yes it is that it is यह वही है ठीक है लेकिन हम क्यों नहीं देख पाए वाल्लह आलम हम क्यों नहीं पहुंच पहा है सेटलाइट है सब कुछ है हमने दजाल को नहीं ढूंडा याजूज माजूद खुद हाला कि इतनी बड़ी ट्राइब और इतना crafting nation है जो कि पूरी दुनिया में फता ले जाएगा वो अल्ल्लlkों यकुज अईडिय में आईडिया नहीं दिया कि वो दीवार को फलांकी एक इसे निकल आएं उनको अभी तक अल्लह ने इज़या दिया उनको त्जल को इज़या दें तीक कि निकलने की हाला कि वो निखल एक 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 यकόλग आईज़ देंगे उसे में निकलेगा लेकिन अल्द आला जो चाहें वो करते हैं अगर हमने उनको अभी तक नहीं देखा या फौलो नहीं किया या उस तक नहीं पहुंचे तो ये अल्द आला के प्लैन से एक प्लैन है बुर्ण में सुरह हज की पहली आयत है या अईयोन नासुत गुरवक्म इन्ना जजरत साथी शेयुन अदीम ऐलगों अलासे डर जाओ बेशक जाने लो कि कियामत का जो दिन है वो बहुत कियामत के दिन का जजरत का जो बहुत अजीम होगा हर दूद पिलाने वाली अपने दूद पिलाने वाली को फैंग देगी वतजव कुल दाद हमल हमलहा और हर प्रैगनेंट औरत अपने बोज़ को गिरा देगी वतरन नास सुकारा तुम देखो कि लोग नशे के हालत में है वो मा हुम भी सुकारा लेकर नशे में नहीं होंगे तो पिर क्या को का या अल्ला या लगा कि आज़ाब लाही शदीद ये अल्ल दाला का आज़ाब है जो बहुत शदीद होगा लोग मधोश होंगे यही वो दिन है ये ल्ला की बेन फोरुमाया कि तुम्हें पाताएं कौन से दिन है? सब करें रसूल आप बताएं अल्ला उसका रसूल बेतर जानता है फिरमाया कि ये वो दिन है कि जब आदम अल्यास्वा को आदम अपने जरुरियत में से जहन्नम का इसा अल्हा कर ले आदम आदम आप आल्ला आप आलिम गयव वश्यादा हैं आप जानते हैं कि वो कौन हैं मुझे स्ट्ट करें कि वो कितने लोग हैं फरमायाँ कि हर हजार में से 999 को जहन्नम ही डाल दिया जाएगा और एक जन्नत में होगा और ये वो टाइम है कि जब आल्ला कि इस आजाब को सुनके लोग जो है नशी के हालत में होंगे फकाइफ तत्तकूना इनफर्तुम याउम यज अल्विल्दान शीबा एह लोगों तुम कैसे इस दिन का इंकार कर सकते हो जिस दिन बच्चे भी बूड़े हो जाएंगे और ये वो दिन है कि जब बच्चों की भी बाल सुफैद हो जाएंगे तो सहाबा बड़े परिशान होगा और उन्हेंने फर्माया कि अल्ला कि इस दिन से कि अल्ला कि भी हमें वो कौन बताएं कौन लोग होंगे वो तो फर्माया कि 999 याजूज और माजूज से होंगे और एक तुम मेंसे होगा लंबी यदिस को मैंने ब्रीफ किया है तो इतनी कस्रत से हैं वो कि वो बहुत जादा होंगे और तुम लोग थोड़े होगे इसलिए उनको जहन्ना में डाला जाएगा एक और जिगाप पर आता है कि फर्माया कि अब्समादारी कि ऑलाई की पूरी क्रियेशन को दस हिस्तों में डिवाइड की आ नौ हिसे के और एक हिस्ता बाकी क्रियेशन का और आंचल्स के हिस्तों को डिवाइड के तेन पार्ट्स में और नौ हिसे आल्बी की आरीफ और हम्द उसना और नमाज के लिए और उसकी इबादत के लिए और एक उसका मैसेज और उसके काम करने के लिए और फिर उसने अल्हस ने क्रिएशन को दस हिस्ट में डिवाइट किया नव पार्ट जन्के और एक पार्ट आदम यह्या की जोरियत का । और फिर उन्होंने आदम यह शूरियत को break the barrier किस तरह से वो रुजाना डिक करते हैं उसको खोते हैं हता कि वो बिल्कुल ओपन होने लगता है उनका जो लीडर है बोलता है कि आप रात हो गई है आप सो जाओ कल करेंगे और फिर क्या होता है कि वो रात को जाके सो जाते हैं अल्ह सब्सक्राइब से बिल्ल कर देते हैं उन में से शख्स कहा कि हम कल करेंगे इंशालला और जब वो वापस आएंगे तो वो उससे हालत में होगा और जब वो डिक करा शूरू करेंगे तो लग्स सब्सक्राइब इनको निकलने देंगे थाइठ वो लात को लैनले शख्यिए ईनिफाईल दालिका घौदा इल्ला आईश आ शैयालला आप कभी ऐसा मत कहें कि मैं कल कां करूंगा एक्ष आइड एक हैं इंशाणला और लिजिशाओ यह कुफार उखाएं बतरीन लोग हैं लक्मतने philosophrait गतल करेंगे जो जो सामने मिलेगा लेक आफ या टाबेरियस लेक से गुजरेंगे तो जब आखरी बंदा गुजरेगा तो कहेंगे शायद यहां पर कोई लेक होती थी इल ड्रेंक एड एवरिधिंग पूरी जमीन में लोगों को गतल कर देंगे और जब कतल करके आएंगे कुछ सालों में रिराज करेंगे हमने दुनिया के लोगों कतल कर दिया अब चलो आस्मान लेट्स किल दै इन्हेबिटेंट्स ऑफ हैविन्स और उपने तीरों को निकाले अब हमारा राज है वह यह वो टाइम होगा इतना मुश्किल टाइम होगा कि जब आला सुभानाओ ताला जब लाकि में इन्दिफ हमाया कि एक ऑक्स का सर या एक घोड़े का सर तुम्हारे सौ दिरहम दीनार से भी जाद एक्सपंसिव होगा क्योंकि इतनी स्कैस्टी होग होगी इतने मुशख्कर हलात होगे मुसल्मान तूर के अंटे में रहरे होंगे एंदिल भी सीज्ड भबे वहelectंगे और फसे होगे इस हलाप में तो कहा जाएगा कि कोई मुसल्मान जाए और देखे तो सही क्या हालत है क्योंकि शोर नहीं आरा कापी दिनों से उनकी आवाजें नहीं कापी दिनों से तो बड़ी इस पे बहस चलेगे कौन मुसल्मान जाएगा तो एक मुसल्मान आपने आपको वॉलॉंटेयर करेगा मौत के लिए कि चले मैं आपके लिए आकर मैं ना आया वापस समझना है कि मैं मर जाओंगा क्योंकि गूइंग आउट मींस डेथ वो वॉलॉंटेयर करेगा और जब वो निकलेगा तो वो देखेगा के इट विल बी ओल डेड़ बाड़ीज हताके एक हाथ के बराबर भी हिस्सा नहीं हो और की जाओंगा जहां वो जगह खाली होगी याजूज माजूजज की बाड़ी से और वो कैसे होगी फजद एससा अलार से दुआ करेंगे ए या आल्ला हमें इसे इनसे बचा लें तो अलल्म मैं के गर्दन में कीडे की बिमारी लाइंगे उस कीडे की बिमारी की वर्शे वो पूरे की पूरी नसल खतम हो जाएगी पूरे की पूरी दुनिया जो हैना जाजूर मजूर से भरी होगी वो सब खतम करती जाएगी हता कि जब एक मोमिन आएगा और रहेगा उनकी डेड़ बॉडिस पड़ी में है तो वो तक्बीर करेगा और जाके बताएगा और जब मुसल्मान अपने कुछ ना कुछ लाइफ स्टॉक थोड़ा बहुत रहेगे तो उसे निकलेंगे तो देखेंगे कि दुनिया में रहने की जगए नहीं बची डेड़ बॉडिस और बद्बू और एक बुरे हाला तो दुनिया में तो वज़त इस सब फिर दुआ करेंगे अचला से कि या ला हमारे लिए बंदो बस कर अचला आसमान से ऐसे परिंदे भेजेंगे जिनकी गर्दने उंट की जैसी होंगे और वो इनके बॉडिस को उठाएंगे और समंदरों में फैंकेंगे और पूरी दुनिया में साथ दिन साथ रातों तक बारश होती रहेगी हता के ये दुनिया दुबारा से उस तरह से प्लेन हो जाएगी जिस तरह से तकलीक ही गए थी आदम के दौर में इस दौर के बारे में अल्ला के नभी ने कहा कि तू बाल आईश इन बाद मसीह ये वो दौर हो जिसमें अमन ही अमन होगा चैन ही चैन होगा और इस दौर में अल्ला के अभी सब्सक्राइब के जहरीले जानवरों के मुझ से जहर को निकाल दिया जाएगा इतना पीस होगा इतनी सेरेंडी होगी कि बच्चे स्नेक से खेल रहे होंगे लाइन्स विल बी अकंपनिंग दो शीप्स और गोट्स इतनी बरकत होगी कि बारा लोग एक अनार को खाएंगे उनका पेट भर जाएगा जब बारिश होगी तो बारा लोग एक पुमिग्री नेट के साय के नीचे बैठेंगे शिल्टर लेंगे एक काओ के दूज से पूरी एक ट्राइब फीड करेगा एक बकरी के दूज से पूरी फैमिली फीड करेगे इट विभरा का पत्रों को पत्रों पर सीट खेंगे जाएंगे देल ग्रो प्लांट सुभान अल्ला इस वुल्व और शीप साथ साथ ट्रैवल कर रहे होंगे हर मुसल्मान के दिल से ग्रज निकाल दिया जाएगा नो ग्रज इस अट अल सकून और चैन के दोर होगा तलवारों को सिरफ काटने के लिए गंदुम और इसा के क्रॉप्स काटने के लिए इस्तमाल किया जाएगा और उनका परपस ही कोई नहीं होगा और सम अलमान सेट कि एट विल बी आ पिरिए ऑफ थाउजन येर्स थाउजन येर्स और इस अलिए अल्गोड इस्तमाल दुभारा से हज करेंगे अल्ला के मिने एक हदीस में फर्माया दो लोगों को जहन्म कभी टच्च नहीं करेगी दो ग्रोहों को एक ग्रोह जो ईस्तमाल के साथ होगा और दूसरा ग्रोह जो घजवा हिंद में लड़ेगा इन पे जहन्म की आग को अल्ला तालन ने हराम कर दिया अल्ला की नभी से लिए ने फर्माया जब इसल सामें बारे बात करते हैं फर्माया कि वो हज करेंगे और वो इहराम पहनेंगे इस वादी में और वो मेरी कबर सी पास से गुजरेंगे और मुझे सलाम कहेंगे और मैं उनके सलाम का जवाब दूँगा तो तुम में से जब कोई भी उनके पास रहे, उनके टाइम में रहे, उनको देखे, तो मेरा सलाम उनसे पेश करना। अबुहररा अबुहररा रदियलग उन्हित ओलायन ये ये हदीष कोट करते वे कहते हैं, कि एए मेरे भाई के बेटो अगर तुम मेंसे कोई शक्स उस दौर में रहा जब इसा लिए आए तो मेरा अबुरहरा कभी सलाम उन्हें कहना कि आपको अबुरहरा और आपको रुस्ट लिए सलाम करते हैं स्टेल देर प्लेस इन मसिद नवी रौजय आइशा के अंदर हज़र आइशा के रौजय में जहां पर कबर मुबारिक है इस प्लेस लेफ्ट फॉर समबडी और होपफुली याट परसन विल भी इसा बने मरियम बिकाज़ घयब का इलम हम ने जानते हैं लेकिन इस इस अम निम मरियम और मुस्लमानों पर जनाज़ पढ़ेंगे और और आइए बिल लिव पीस्फुली अल्ला सब्हाना वटाला ने इस उम्मत तो कितना ब्लेस किया है इस उम्मत का स्टार्ट भी रसूल से है और इस उम्मत का एंड भी रसूल से है इस उम्मा इस ब्लेसिड कि जिसका अल्ला ने ब्रैकेट किया है नबीयों से और अल्ला सुभानाव टाला ने हज़रत इस्माईल के बेटे से और हज़रत इस्हा के बेटे से दोनों को कठे पीस क्रीट करेंगे Who is the son of Ismail? मुहम्मद बिन अब्दुल्लालमेहदी And who is the son of Ishaak? He said ibn Mariam The son of Ismail and the son of Ishaak Together will create peace on this whole earth So amazing, सुभान आला हमें चाहिए कि हम अपने इमान पे काम करें और जो बुरे हालात आने वाले हैं इसे पहले पहले अपने इमान की और अपने खांदानों की हिपादद कर लें